हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग इंग्लिश ट्रांसलेशन पढ़ेंगे। बहुत सारे बच्चों का डिमांड आ रहा था इंग्लिश पढ़ाने का, तो चलिए हम लोग इंग्लिश ट्रांसलेशन जो है वो इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो <clears throat> हम लोग शुरुआत करेंगे use of am is and are का, यानी कि एम का प्रयोग कहाँ पे यूज होता है, इज़ का प्रयोग कहाँ यूज होता है और आर जो है वो हम लोग कैसे यूज करते हैं ट्रांसलेशन में, उसके बारे में सीखने का प्रयास करेंगे। ठीक है बच्चों, तो आइए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले ट्रांसलेशन सीखने से पहले, स्टार्ट करने से पहले आप लोग को ये पता होना चाहिए कि first person, first person, second person and third person क्या होता है, इसके बारे में समझ लीजिए। जैसे अगर कोई भी व्यक्ति बात करता है, जैसे लैंग्वेज क्या है, कम्युनिकेट करने का एक माध्यम है। हम लोग क्या करते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, तो किसके थ्रू करते हैं, लैंग्वेज के माध्यम से करते हैं, भाषा के माध्यम से करते हैं। तो इंग्लिश भी क्या है, एक भाषा है। तो उस भाषा में क्या होगा, भाषा क्या एक मीडियम है, हम लोग एक अपना मतलब जो विचार है वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुँचाने का क्या है, एक माध्यम है। तो इंग्लिश भी क्या है, उसी तरीके से हम लोग माध्यम के रूप में यूज करते हैं अपनी बातों को पहुँचाने के लिए। तो इसमें क्या होता है कि जब कोई व्यक्ति बात करता है तो उसमें कितने लोग इन्वॉल्व होते हैं, तीन लोग इन्वॉल्व होते हैं। कितने लोग इन्वॉल्व होते हैं बच्चों, तीन लोग शामिल होते हैं। अब बोलिएगा कि तीन लोग कौन हो गए, तो एक हो गया First Person होता है, दूसरा होता है सेकंड पर्सन, और तीसरा जो व्यक्ति होता है उसको बोलते हैं Third Person. तो अब बोलिएगा कि First Person क्या होता है, सेकंड पर्सन क्या होता है और Third Person क्या होता है। मतलब कि हम लोग First Person किसे बोलेंगे, सेकंड पर्सन किसे बोलेंगे और Third Person किसे बोलेंगे जब हम बात करेंगे तो। तो आइए देखते हैं। तो देखो क्या करा है कि जब मैं अगर बातें बोल रहा हूँ, कुछ भी अगर बात बोल रहा हूँ, जैसे आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, तो जो पढ़ाने वाला व्यक्ति है, जो बोलने वाला व्यक्ति है, वो क्या कहलाएगा, First Person कहलाएगा। क्या कहलाएगा, First Person कहलाएगा। और जिस व्यक्ति से बोलेगा वो क्या कहलाएगा, सेकंड पर्सन कहलाएगा। और किसी, मान लीजिए किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं या किसी अन्य वस्तु के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो जो हो जाएगा वो क्या कहलाएगा, Third Person कहलाएगा। मतलब जैसे हम अगर आपको पढ़ा रहे हैं तो हम किससे बात कर रहे हैं, आपसे बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे बोलने वाला कौन हुआ, मैं हुआ, यानी कि हम हो गए। तो जो बोलने वाले क्या हो गए, मैं हुआ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मैं जो हुआ है, तो मैं का इंग्लिश क्या होता है, आई होता है। तो आई आई जो होता है, यानी कि जो मैं है वो किस में आ जाएगा, यानी कि जो व्यक्ति बोल रहा होता है, जो व्यक्ति बोलने वाला होता है वो क्या कहलाता है, First Person कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों, First Person. और आपसे बोल रहे हैं तो आप क्या हो गए, आप हो गए सेकंड पर्सन। आप मतलब क्या, आप, आपका हो गया यहाँ पे, या तो आप बोलिए या फिर तुम बोलिए, तो ये क्या हो जाएगा, ये सेकंड पर्सन हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, तो जो तुम यूज किया जाता है वर्ड या फिर आप यूज किया जाता है वो क्या हो जाता है, वो सेकंड पर्सन हो जाता है। यानी कि हम, मैं किससे बात कर रहा हूँ, आपसे बात कर रहा हूँ, तो मैं हो, मैं अगर बात कर रहा हूँ तो First Person, आपसे बात कर रहा हूँ तो आप क्या हो गए, सेकंड पर्सन।
और हम बात किस चीज़ के लिए कर रहे हैं, तो स्टडी के बारे में बात करें तो स्टडी क्या हो जाएगा, Third Person हो जाएगा। या फिर किसी तीसरे व्यक्ति, अगर राम के बारे में बात करें, हम आपसे राम के बारे में कुछ बातें बता रहे हैं तो राम क्या हो जाएगा, Third Person हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, Third Person. उसी तरीके से किसी और दूसरे आपके फ्रेंड्स के बारे में बात करें, हम आपसे आपसे आपके फ्रेंड्स के बारे में बात कर रहे हैं तो वो जो फ्रेंड होगा उसको क्या बोलेंगे, ही बोलेंगे, वह। ही का मतलब क्या होता है, वह होता है। तो आपका जो फ्रेंड हो जाएगा जिसके बारे में हम बात करें, आपका जो दोस्त है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे Third Person हो जाएगा। तो आई होप first person क्या होता है, सेकंड पर्सन क्या होता है और Third Person क्या होता है, ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं कि First Person में कौन आता है। तो जो बोलने वाला व्यक्ति होता है, बोलता है कौन, मैं बोलता है। यानी कि अगर बोलने वाला व्यक्ति एक हो तो उसके लिए क्या यूज होगा, आई यूज होगा। कौन सा होगा, आई। आई मतलब क्या होता है, मैं। जब बोलूंगा, अगर मैं अकेला बोल रहा हूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसका इंग्लिश आई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आई। और आई को हिंदी में क्या बोलते हैं, मैं। तो अगर मैं अकेला बोलने वाला व्यक्ति है तो वो क्या हो जाएगा, आई। और आई अपने साथ जो अ, मतलब हेल्पिंग वर्ब लेता है उसको क्या बोलते हैं, एम बोलते हैं। यानी कि आई के साथ जब भी आप Translation कीजिएगा तो आई कहीं पे भी मैं अगर आता है तो मैं का क्या हो जाएगा, आई। और आई अपने साथ क्या लेगा, एम लेगा। वो हम लोग आगे यहाँ पे देखिएगा तो बहुत सारे जो क्या है वाक्य है वो हम लेकर के आए हैं इसको Translate करने के लिए, ठीक है। तो इतना मतलब थर्टी टू क्वेश्चंस है, इसको सॉल्व करना है। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस को हम सॉल्व करवाएंगे और कुछ क्वेश्चंस आपको भी देंगे सॉल्व करने के लिए, जिससे कि ये पता चल सके कि आप लोग सीखे या नहीं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या है कि आई हो गया। अब देखो अगर बोलने वाला व्यक्ति एक है तो आई होगा, अगर बोलने वाला व्यक्ति एक से अधिक है तो क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। यानी कि इसका आई का प्लूरल क्या होता है, वी होता है। और वी जो है वो अपने साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब लेगा, आर लेगा। कौन सा लेगा बच्चों, आर लेगा। तो यही याद रखना है कि वी के साथ क्या आएगा, आर आएगा। आई के साथ क्या आएगा, एम आएगा। और ये दोनों क्या होते हैं, First Person होते हैं। ये दोनों क्या कहलाते हैं, First Person कहलाते हैं। क्लियर हो गया। अब देखो वी को हिंदी में बोलते हैं हम लोग। वी को हिंदी में क्या बोलते हैं बच्चों, हम लोग बोलते हैं। तो हम लोग जब कहीं भी लिखा आ जाए तो उसका इंग्लिश क्या होगा, वी होगा। जब कहीं भी आई लिखा आ जाए तो उसका हिंदी क्या होगा, मैं होगा, या फिर मैं हो तो आई लिखेंगे इंग्लिश में, ठीक है। ये क्लियर हो गया। अब देखिए सेकेंड पर्सन, सेकेंड पर्सन में क्या बताया कि जब हम हम आपसे बात कर रहे हैं तो क्या हो, आप क्या हो गए, सेकेंड पर्सन हो गए। तो यू, इसका क्या होता है इंग्लिश में क्या बोलते हैं, यू बोलते हैं। और इसको बोलते हैं तुम या आप। अपने से छोटे के लिए तुम यूज करते हैं और अपने से बड़े व्यक्ति के लिए क्या यूज करते हैं, आप यूज करते हैं। तो जब कभी भी अपने से बड़े व्यक्ति के साथ बात कीजिए तो क्या कौन सा वर्ड यूज कीजिएगा, आप यूज कीजिएगा, ठीक है। और अपने से छोटे के लिए क्या यूज किया जाता है, तुम यूज किया जाता है। और इन दोनों का जो इंग्लिश होता है, आप या तुम का जो इंग्लिश होता है वो क्या होता है, यू ही होता है। यानी कि इंग्लिश में बड़ा छोटा नहीं देखा जाता है। इंग्लिश में आप बड़े के लिए भी यूज करेंगे यू, छोटे के लिए भी क्या यूज करेंगे यू। और यू का मतलब क्या होता है, तुम या फिर आप, ठीक है। और यू हमेशा अपने साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब लेगा, आर लेगा। क्या लेगा बच्चों? Are, A R E, R E लेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए, अब, अब मान लीजिए बोलने वाला व्यक्ति, मतलब आ, मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ आपसे पर्सनली बात कर रहा हूँ, तो आप एक व्यक्ति हो गए, तो इसके लिए क्या होगा, तुम या फिर आप, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए पूरे क्लास के जो, जो बच्चे, अगर मैं सबसे बात करूं तो क्या हो जाएगा, अगर मान लीजिए अगर क्लास को मैं पढ़ा रहा हूं और पूरे क्लास के बच्चों को हम एक साथ बोलें, एक साथ उनसे बातचीत करें, तो क्या हो गया, एक से अधिक हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, आप लोग, तुम लोग या फिर आप लोग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तुम लोग या फिर आप लोग, तुम लोग या फिर आप लोग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तुम लोग या फिर आप लोग। अब देखिए यू यहाँ पे भी जो वर्ड है वो क्या हो जाएगा, जैसे आई का प्लूरल हो रहा था वी बहुत सारे लोगों के लिए तो वी हो रहा था, उसी तरीके से यू जो है तो यू का यू ही हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चों, यू का यू ही होता है। यू का मतलब तुम भी होता है, आप भी होता है, या फिर तुम लोग या फिर आप लोग। और यू हमेशा अपने साथ क्या कौन सा वर्ब लेता है, तो वो लेता है आर लेता है, ठीक है। प्रेजेंट फॉर्म में अगर देखिएगा तो यू जो है वो अपने साथ क्या लेता है, आर लेता है। इतना बस याद करते जाना है। उसके बाद आ जाता है Third Person, यानी कि अगर मान लीजिए किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात करें तो वो क्या कहलाता है, वो क्या हो जाता है, Third Person हो जाता है। तो Third Person में अगर देखिएगा तो अगर आपका दोस्त है, अगर मान लीजिए एक दोस्त के बारे में बात करें तो वो क्या हो जाएगा, उसके लिए हम कौन सा वर्ड यूज करेंगे, या तो उसका नाम ले लेंगे। अगर मान लीजिए राम आपका दोस्त है तो हम अगर राम का नाम ले रहे हैं तो क्या हो गया, वो Third Person हो गया। तो या तो डायरेक्टली उसका नाम ले ले, या फिर उसका नाम ना लेकर के क्या बोलेंगे कि वह, अगर उसका नाम ले न लेकर के क्या बोले, वह बोले, तो क्या हो जाएगा, वह का जो इंग्लिश होता है वो क्या होता है, ही होता है। क्या होता है बच्चों, वह का जो इंग्लिश होता है वो क्या होता है, ही होता है। अब देखिए वह जो है वो हम किसी बॉयज़ के लिए यूज करते हैं, किसी लड़के के लिए यूज करते हैं। यानी कि अगर आपका दोस्त, कोई दोस्त है, अगर कोई व्यक्ति है जिसका जिसका हम नाम ना लेकर के वह बोल रहे हैं और वो लड़का है, तो उसके लिए ही यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं बच्चों, ही। और ही अपने साथ क्या लेता है, इज लेता है। क्या लेता है बच्चों, ही अपने साथ इज लेता है। उसी तरीके से अगर किसी लड़की के बारे में बात करें, वह मतलब मान लीजिए सीता अच्छा गाती है, से अगर बोले कि सीता अच्छा गाना गाती है, वह बहुत ही तेज है, तो अगर सीता के बारे में ही अगला सेंटेंस बोलेंगे तो सीता ना बोल करके हम लोग क्या बोलेंगे, वह बोलेंगे। तो वह जो यूज करेंगे तो इंग्लिश उसका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। यानी कि अगर किसी लड़की के लिए वह वर्ड यूज करना है तो हम लोग क्या यूज करेंगे, सी यूज करेंगे। और ये भी, ये भी क्या होता है, वह, वह होता है, ठीक है, वह। और सी अपने साथ क्या लेता है, इज लेता है। क्या लेता है, सी के साथ क्या यूज होता है, इज होता है। उसी तरीके से मान लीजिए अगर कोई वस्तु है, जैसे लकड़ी है, मान लीजिए कुर्सी है, तो कुर-, कुर्सी के लिए हम यू-, हम लोग क्या करते हैं, इट यूज करते हैं। या मान लीजिए कुर्सी के लिए यूज कर रहे हैं तो क्या यूज होता है, इट। या फिर किसी निर्जीव वस्तु के लिए अगर वह यूज करना है, यह यूज करना है, तो हम लोग क्या यूज, यूज करेंगे, इट का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे बच्चों, इट का। और इट अपने साथ क्या लेता है, इज लेता है, ठीक है। और नाम तो हम लोग देख ही लिए कि अगर किसी व्यक्ति, कोई एक लड़के का या कोई एक व्यक्ति का नाम ले रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, अपने साथ इज लेगा। चाहे राम का नाम ले लीजिए या फिर सीता का नाम लीजिए, तो सीता भी क्या एक लड़की का नाम है, तो वो भी अपने साथ क्या लेगी, इज का प्रयोग होगा उसके साथ। तो ये क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ पे अगर मान लीजिए तो ये ये जो Third Person था उसमें तो हम लोग देख रहे थे सिंगुलर, सिंगुलर यानी कि एक एक व्यक्ति जो था उसके बारे में देख रहे थे। अगर मान लीजिए बहुत सारे लोगों के बारे में बात किया जाए तो उसका क्या हो जाएगा, दे हो जाएगा। उसके लिए क्या हो जाएगा, दे, यानी कि वे लोग बहुत अच्छे हैं। मान लीजिए आप कहीं पे गए और बहुत सारे लोगों का ग्रुप था जो आपका क्या किया, welcome किया, तो आप क्या बोलिएगा, वो वे लोग बहुत अच्छे हैं। तो वे लोग के लिए क्या हो जाएगा, एक से अधिक लोगों के बारे में बात कर रहे थे तो वे लोग क्या हो गए, वे लोग का जो इंग्लिश होगा वो क्या हो जाएगा, दे हो जाएगा। और इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, वे लोग बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, वे लोग। तो वे लोग का क्या हो गया, दे। और दे अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा। क्या लेगा बच्चों, आर। और मान लीजिए अगर आपका कोई दोस्त है, राम और श्याम, दो दो दोस्तों के बारे में बात हो रहा है, तो राम और श्याम जो है वो आपका दो दोस्त है। यहाँ पे हम लोग देख रहे थे कि राम एक अकेला दोस्त था, उसके बारे में अगर बात कर रहे थे तो वो तो अपने साथ इज ले रहा था, लेकिन राम और श्याम आ जाए, ठीक है, तो ये क्या लेगा, अपने साथ आर लेगा। क्या लेगा बच्चों, ये जो है वो अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा, आर का यूज होगा, ठीक है। एक, एक या एक, एक से अधिक अगर हो जाए, यानी कि दो या दो से अधिक कितना भी व्यक्ति हो जाए, राम श्याम सोहन मोहन, चार पांच व्यक्ति आ जाए, फिर भी उसके साथ कौन सा जो भव है वो यूज होगा, आर भव यूज होगा, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। ये अपने कॉपी में लिखते चले जाइएगा तो जो चीज़ें हैं वो बहुत ही आसान हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कुछ वर्ड मीनिंग होगा जो आपको हो सकता है कि ना आए, तो उस स्थिति में जब हम आपको होमवर्क देंगे, इन्हीं ये जो जितने भी सेंटेंसेज हैं, इन सेंटेंसेज सेंटेंसेज में से जितने भी वर्ड्स हैं, अब मान लीजिए किसी का इंग्लिश आपको नहीं आ रहा है, तो जो भी होमवर्क में देंगे वो आपका मीनिंग हम बता देंगे, जिससे कि आप सॉल्व कर पाइएगा आसानी से, ठीक है। तो आइए बच्चों हम लोग ट्रांसलेट करना शुरू करते हैं। तो देखिए क्या कर रहा है, पहला क्वेश्चन क्या है, पहला कह रहा है कि मैं खुश हूँ। तो मैं का अभी हम लोगों ने देखा कि मैं क्या है, First Person है। क्या है, मैं First Person है। और First Person में क्या है, मैं के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, आई का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं बच्चों, आई का यूज करते हैं। और आई जो है वो अपने साथ इज लेगा, आर लेगा, एम लेगा। क्या लेगा, अभी हम लोगों ने देखा था ये जो टेबल बना हुआ था, यहाँ पे हम लोगों देख हम लोगों ने क्या देखा कि एम जो है वो अपने, आई जो है वो अपने साथ क्या ले रहा है, एम ले रहा है। क्या ले रहा है बच्चों, आई जो है वो अपने साथ क्या ले रहा है, एम वर्ड, एम वर्ड ले रहा है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अगर हमें सेंटेंस बनाना है तो क्या बनाएंगे, इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है तो कैसे ट्रांसलेट करेंगे कि आई का क्या, मैं का क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा, और आई अपने साथ क्या लेगा, एम लेगा, ए एम, I am. और खुश का क्या होता है, हैप्पी होता है। क्या होता है बच्चों, खुश का होता है हैप्पी। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, I am happy, ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखिए अब फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, तो पहला का ट्रांसलेशन हो गया। अगर बोले हिंदी में कि मैं खुश हूं तो इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, I am happy. इसको क्या बोलेंगे, I am happy. हो गया ट्रांसलेशन। अब देखिए सेकंड कितना आसान है। अब देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन है, कि मैं स्वस्थ हूँ। अब फिर देखिए मैं यहाँ पे आया तो मैं का क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। क्या लिखेंगे, आई लिखेंगे। और आई अपने साथ क्या लेगा, एम लेगा। अभी हमने पढ़ा है कि आई अपने साथ क्या लेगा, एम लेगा। और एम, और यहाँ पे अब देखिए ये जो वर्ड आया स्वस्थ, तो स्वस्थ का क्या होता है, हेल्दी होता है। क्या होता है बच्चों, हेल्दी। ये वर्ड मीनिंग आप लोग लिखते जाइएगा, ठीक है। हेल्दी का क्या होता है, स्वस्थ। स्वस्थ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, healthy, H E L T H Y, healthy. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I am healthy, मैं स्वस्थ हूँ। हो गया, ट्रांसलेट हो गया। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन है कि मैं चालाक हूँ, मैं चालाक हूँ, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, फिर यहाँ पे मैं है तो मैं का क्या हो जाएगा, फिर से क्या लिखेंगे, आई लिखेंगे। क्या लिखेंगे बच्चों, आई। ये आप ट्रांसलेट कीजिए, ये हम मैं छोड़ देता हूँ, ठीक है। इसको आप कैसे ट्रांसलेट कीजिएगा, तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है ये आपका होमवर्क रहा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखिए चालाक है तो चालाक का बता देते हैं। चालाक का मीनिंग होता है clever, C L E V E R, clever होता है। क्लेवर मतलब चालाक। तो ये आपको ट्रांसलेट कर लेना है, ठीक है। <clears throat> Clever का मतलब क्या होता है, चालाक। तो लिख लीजिएगा और इसको ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है, कि क्या होगा इसका। अब देखिए आगे आते हैं, चार नंबर जो क्वेश्चन है, चार नंबर क्वेश्चन क्या करे कि तुम बुद्धिमान हो। क्या है, तुम बुद्धिमान हो। तो अभी हम लोगों ने देखा था कि तुम जो है, तुम का क्या होता है, अभी हमने यहाँ पे जो टेबल है आप लोग लिखे होंगे, मैं ये आशा करता हूँ कि आप लोग कॉपी में लिख लिए होंगे, ठीक है। तो तुम का क्या होता है, यू होता है। तुम का यहाँ पे देखिए, तुम जो है ये जो वर्ड लिखा हुआ है तुम और आप, तो यहाँ पे क्या है, यू का वो यूज किया गया और यू अपने साथ क्या लेता है, आर लेता है, ठीक है। अब देखिए अगर हम नीचे आते हैं और इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं बच्चों, तो क्या करें यहाँ पे कि तुम बुद्धिमान हो, तो यू, तुम का क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तुम का हो जाएगा you, Y O U, you हो गया तुम। अब देखिए यू अपने साथ क्या लेता है, आर लेता है। क्या लेता है, आर लेता है। और आई अपने साथ क्या लेता है, एम लेता है। ये इतना याद रखना है, ठीक है। धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते सब याद हो जाएगा, बहुत सारे वर्ड मीनिंग भी आपको याद हो जाएंगे, तो इसके लिए टेंशन नहीं लेना है बच्चों, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि तुम बुद्धिमान हो, तो you are हो गया। अब अब बोलिएगा कि बुद्धिमान का क्या होता है, तो बुद्धिमान का होता है वाइज। बुद्धिमान का क्या हो जाता है बच्चों, बुद्धिमान का हो जाता है वाइज। तो वाइज को कैसे लिखेंगे, डब्ल्यू I S E, ठीक है, you are wise, तुम बुद्धिमान हो। ये ट्रांसलेट हो गया, कितना सिंपल है ट्रांसलेट करना। अब देखिए यहाँ पे आया आप लोग मेहनती हैं, आप लोग क्या हैं, मेहनती हैं। तो अब हमने देखा था जो टेबल था उसमें क्या देखा था कि आप लोग के लिए क्या वर्ड यूज किया गया है। जैसे देखो यहाँ पे क्या है, तुम लोग या आप लोग, तो आप लोग का जो इंग्लिश होता है वो क्या होता है बच्चों, आप लोग का जो इंग्लिश होगा वो होगा यू। कौन सा यू होगा, यू। और यू अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे आते हैं, इसको भी सॉल्व करते हैं। तो देखो क्या करा है कि आप लोग मेहनती हैं, तो आप लोग के लिए क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा। क्या लिखेंगे, यू, वाई ओ यू. और यू अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा। क्या है, आर लेगा, क्योंकि है है यहाँ पे, है के लिए क्या यूज करेंगे, इज एम आर का यूज करेंगे। अगर वर्ड के लास्ट में है आता है, हो आता है, तो हम लोग कौन सा वर्ड, कौन सा जो वर्ब है वो यूज करेंगे बच्चों, तो इज एम आर का यूज करेंगे सब्जेक्ट के साथ। तो यहाँ पे देखो क्या करा है कि आप लोग मेहनती हैं, तो you are तो हो गया। अब बोलिएगा कि मेहनती का क्या होता है, तो मेहनती का होता है लेबोरियस। क्या होता है बच्चों, लेबोरियस, लेबोरियस होता है। तो मेहनती का you are laborious, ठीक है, लेबोरियस हो गया, हो गया ट्रांसलेट, you are laborious. अब देखो यहाँ पे तुम लोग ईमानदार हो, ये क्वेश्चन जो है सिक्स नंबर क्वेश्चन है, ये आपका होमवर्क रहा। थर्ड नंबर जो क्वेश्चन है ये आपका होमवर्क है, ये नोट करते जाइएगा, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में लिखते जाना है, क्वेश्चन नंबर लिख दीजिएगा, तीन नंबर, छः नंबर, और उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा, तभी नेक्स्ट वीडियो हम लाएंगे। अगर आप नहीं सॉल्व करते हैं तो फिर छोड़ देंगे, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है, अगर आप चाहते हैं कि ट्रांसलेशन का वीडियो आता रहे तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखते जाना है, बताते जाना है, तब हमको पता चले कि आप लोग मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो क्या करा है कि तुम लोग ईमानदार हो, तो इसको कर लेना है। ईमानदार का क्या होता है, ऑनेस्ट होता है। चलिए वर्ड मीनिंग बता देते हैं। ईमानदार का होता है honest, H O N E S T, honest मतलब क्या होता है, ईमानदार। इसको आपको ट्रांसलेट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप बहादुर हैं, तो आपका क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, ठीक है। आपका क्या हो जाएगा बच्चों, यू, और यू अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा। और बहादुर का क्या होता है, brave, B R A V E, brave. आप क्या है, बहादुर हैं, तो क्या हो जाएगा, you are brave, ठीक है। अब देखो उसी तरीके से आठ नंबर जो क्वेश्चन है ये आपका होमवर्क रहा। होमवर्क में क्या है कि अच्छा ठीक है, इसको करवा देते, ये होमवर्क नहीं है। आठ नंबर क्वेश्चन जो होमवर्क नहीं है इसको हम बनवाते हैं जल्दी। चलिए देखिए यहाँ पे क्या है, हम लोग हैं, तो हम लोग के लिए क्या देखे थे, यहाँ पे फिर से आते हैं टेबल में। टेबल में अगर देखिएगा तो हम लोग के लिए कौन सा वर्ड यूज किया गया था बच्चों, आपको याद होगा वी का यूज किया गया था। किसका यूज किया गया था, वी का यूज किया गया था। वी का मतलब क्या होता है, हम लोग। और वी अपने साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब लेता है, तो आर लेता है। क्या लेता है, आर लेता है। तो आइए फिर से बनाते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। देखो यहाँ पे क्या करा है, किधर गया, हाँ देखिए यहाँ पे क्या करा है कि हम लोग अमीर हैं, तो हम लोग का क्या हो जाएगा, अभी हमने क्या देखा कि हम लोग का क्या हो जाएगा, तो हम लोग का हो जाएगा वी, हम लोग का क्या हो जाएगा वी, और वी, वी और वी अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा। क्या लेगा, आर। अब देखो वी आर, अमीर का क्या होता है, rich, R I C H, मतलब जिसके पास बहुत अच्छा धन रुपया हो वो सब के सब क्या होता है, रिच होता है, उसको क्या बोलते हैं, रिच बोलते हैं। तो हम लोग क्या है, रिच है, वी आर रिच, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, वी आर रिच. उसी तरीके से अगर आ जाए यहाँ पे कि हम लोग गरीब हैं, क्या हो, हम लोग गरीब हैं। चलिए हम लोग जो है वो क्या है, गरीब हैं। तो हम लोग गरीब हैं तो क्या हो जाएगा, हम लोग गरीब हैं, तो क्या हो जाएगा इसका, तो हम लोग का अगर इसको करना हो तो वी और इस वी अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा, ठीक है। वी जो है वो अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा। और गरीब का क्या होता है, पुअर। क्या होता है बच्चों, पुअर होता है। तो वी आर पुअर, हम लोग गरीब हैं, ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम तेज है। देखिए यहाँ पे किसी का नाम आ गया, क्या क्या आ गया बच्चों। अब देखिए हम लोग दयालु हैं, ये जो नाइन नंबर क्वेश्चन है ये आपका होमवर्क रहा, ये आपको करना है। और दयालु का बता देते हैं कि दयालु का जो आ, ये होता है, क्या बोलते हैं, इंग्लिश होता है, वो होता है काइंड होता है, K I N D, kind मतलब क्या होता है, दयालु होता है। तो ये आपको लिख लेना है, ठीक है, और इसको ट्रांसलेट करके बताना है कमेंट बॉक्स में। नाइन नंबर क्वेश्चन जो है वो क्या है, आपका होमवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, दस नंबर कह रहा है, दस नंबर जो क्वेश्चन है वो क्या बता रहा है कि राम तेज है। क्या बता रहा है, राम तेज है। तो राम तेज है को कैसे ट्रांसलेट करेंगे, राम का जो है उसका नाम कैसे लिखे, आर ए एम, राम हो गया। और राम जो है वो नाम अपने साथ क्या लेता है, इज लेता है। क्या लेता है, इज. अगर याद ना आ रहा है तो इस टेबल पे देखिए, फिर से जाइए, फिर से इस टेबल पे जाना है और यहाँ पे देखना है। देखिए और यहाँ पे हम लोग लिखे थे ना कि राम, राम का नाम लिखे थे, और राम जो है वो अपने साथ क्या लेता है, इज लेता है। क्या लेता है बच्चों, इज लेता है। तो यहाँ पे क्या लगा देंगे, अगर हमें लिखना हो तो हम क्या लिखेंगे, राम इज, ठीक है। हम लोग क्या लिखेंगे, राम इज. और राम इज के बाद क्या होगा, तेज है। तो तेज का क्या होता है, इंटेलिजेंट होता है। क्या होता है, इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट मतलब क्या होता है, तेज होता है, ठीक है। तो ये स्पेलिंग देख लीजिएगा, I N T E double L I G E N T, intelligent, ठीक है। तो राम इज इंटेलिजेंट, राम क्या है, तेज है। उसी तरीके से नेक्स्ट ये ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है ये आपका होमवर्क है। इसमें लिखना है कि श्याम उदास है, और उदास का जो बता देते हैं, उदास का जो मीनिंग होता है वो सैड होता है। क्या होता है, सैड होता है। सैड मतलब क्या होता है, उदास। तो इसको ट्रांसलेट करना है। ग्यारह नंबर होमवर्क रहा आपका। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है वह दुबला है। अब यहाँ पे बारह नंबर जो क्वेश्चन है वो क्या आ रहा है बच्चों कि वह, सॉरी, वह मोटा है। बारह नंबर जो क्वेश्चन है वो क्या है, वह मोटा है। तो वह देखिए मोटा है, मोटा है, ऐसे पढ़ने से क्या लग रहा है कि किसी लड़के के बारे में बात हो रहा है। तो किसी लड़के के बारे में बात हो रहा है तो लड़के किसी लड़के के बारे में बात करते हैं, Third Person है, उसका अगर हमें नाम नहीं पता है और अगर उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, प्रोनाउन का यूज करते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ही। वह के लिए क्या यूज करते हैं, किसी लड़के के लिए ही यूज करते हैं। और ही जो है वो अपने साथ क्या लेता है, इज लेता है। क्या लेता है बच्चों, इज लेता है। और ही इज, और मोटा का क्या होता है, फैट होता है। क्या होता है, फैट। ही इज फैट, वह मोटा है। हो गया, ट्रांसलेट हो गया। उसके बाद आता है तेरह नंबर जो क्वेश्चन है ये आपका होमवर्क रहा, वह दुबला है। और दुबला का क्या होता है, थिन होता है। दुबला का क्या होता है बच्चों, थिन होता है। ये क्वेश्चन आप खुद से कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह मोटी है। अब देखिए चौदह नंबर जो क्वेश्चन है वो क्या कर रहा है कि वह मोटी है। वह के लिए अब देखिए मोटी है, ये मोटा है, मोटा मोटा है, पढ़ने से क्या पता चल रहा है किसी लड़के के बारे में बात हो रहा है। और यहाँ पे देखिए वह मोटी है, पढ़ने से पता चल रहा है कि किसी लड़की के बारे में बात हो रहा है। तो अब यहाँ पे मोटी है तो मोटी कौन है, वह है। तो वह के लिए हम लोग लड़की के लिए क्या यूज करते हैं, सी का यूज करते हैं, सी एस एच ई, इसको क्या पढ़ते हैं, सी पढ़ते हैं। और सी के साथ क्या जो वर्ड जो क्या बोलते हैं ऑक्सिलियरी वर्ब जो आता है, सहायक क्रिया आता है, वो आता है इज, और इज क्या होगा तो सी इज, और मोटी के लिए क्या हो जाएगा, मोटी के लिए इसके लिए भी फैट ही होगा, ठीक है, मोटा हो या मोटी हो इसके लिए फैट यूज होता है, तो सी इज फैट, ठीक है। वह दुबली है। अब देखिए फाइव फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन ये आपके लिए होमवर्क रहा, ये आपको खुद से करना है। अब देखिए वह लड़की के बारे में बात हो रहा है तो क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। और दुबला का तो पता ही है, दुबला, दुबला का क्या होता है, थिन, दुबला या दुबली थिन ही होगा, ठीक है। आगे ललन मजबूत है। अब देखिए यहाँ पे एक लड़के की बात की जा रही है, वो उसका क्या नाम है, ललन। तो ललन का क्या हो जाएगा, L A L A N, Lalan. और क्या है, ललन एक लड़के का नाम है, किसी व्यक्ति का नाम है, एक व्यक्ति का नाम है, तो इसके साथ क्या यूज होगा, इज होगा। और मजबूत का क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, मजबूत का क्या हो जाएगा, स्ट्रांग। तो ललन इज स्ट्रांग, ललन क्या है, स्ट्रांग है, मजबूत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि वह, और ये किसके बारे में बात कर रहा है, वह कड़ा है। अब कौन सा कड़ा है, निर, किसी निर्जीव के बारे में बात कर रहा है। जैसे मान लीजिए कोई लकड़ी है, लकड़ी का टुकड़ा है, तो हम बोलेंगे वह, वह क्या है, कड़ा है, लकड़ी कड़ा है, तो उसके लिए वह यूज किया गया। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, बोलेंगे दैट। क्या यूज करेंगे बच्चों, दैट, दैट इज, और दैट के इज, दैट के अपने साथ क्या लेता है, इज लेता है, तो दैट इज. और कड़ा का क्या होता है, हार्ड होता है। क्या होता है बच्चों, हार्ड होता है, तो दैट इज हार्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर क्वेश्चन जो है वो क्या कर रहा है कि राम और श्याम क्या है, अमीर है। अब देखिए यहाँ पे पहले हम लोग यूज कर रहे थे ललन हो गया, राम हो गया, किसी एक, अ, मतलब अगर किसी व्यक्ति का नाम यूज कर रहे थे तो वो एक एक आ रहा था। अब यहाँ पे क्या देखिएगा बच्चों कि यहाँ पे दो नाम एक ही सेंटेंस में आ गया। अब हम लोग इसका सो, इसका, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसका ट्रांसलेशन कैसे करेंगे, तो वो देख लीजिए। तो यहाँ पे क्या है, राम और श्याम, किसका नाम है, राम और श्याम का नाम है। तो देखो क्या करेंगे, यहाँ पे क्या लिखेंगे, राम एंड श्याम। राम पहले राम है तो राम लिखेंगे, उसके बाद और है तो और का जो मीनिंग होता है बच्चों वो एंड होता है, A N, A N D. क्या है, ए एन डी। यहाँ पे एक मिनट ऐसे लिख देते हैं, कंफ्यूजन नहीं होगा। देखिए यहाँ पे हम लोग कैसे लिखेंगे बच्चों, A N D, Ram and, और उसके बाद क्या लिखेंगे, श्याम। क्या लिखेंगे, राम एंड श्याम हो गया, राम एंड श्याम। अब यहाँ पे देखो, अब एक, एक से अधिक लोग आ गए, तो अब यहाँ पे इज नहीं होगा। पहले हम लोग नाम के साथ क्या यूज कर रहे थे, इज का यूज कर रहे थे, लेकिन अब एक से अधिक नाम आ गया तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, आर का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे बच्चों, आर का यूज करेंगे। तो राम एंड श्याम आर। अब ये क्या है, अमीर। अमीर का हम लोग देखे थे क्या होता है, रिच होता है। क्या होता है, रिच। तो Ram and Shyam are rich, Ram और श्याम क्या है, अमीर है, ठीक है। अब देखो उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि बच्चे उदास हैं, तो बच्चे का क्या हो जाएगा, चिल्ड्रन।
C H I L D R E N, children हो गया, चिल्ड्रेन। और चिल्ड्रेन बच्चे एक से अधिक हैं, एक से अधिक बच्चे के बारे में बात हो रहा है, ठीक है। तो चिल्ड्रेन के अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा। क्या लेगा बच्चों, चिल्ड्रेन आर। और उदास का क्या होगा, सैड। क्या हो जाएगा, चिल्ड्रेन आर सैड, बच्चे उदास हैं। अब देखो 20 नंबर क्वेश्चन है कि वे लोग स्वस्थ हैं। क्या है, वे लोग स्वस्थ हैं। तो वे लोग के लिए हम लोग देखे थे, वे लोग मतलब Third Person प्लूरल सेंस में यूज हो रहा था, तो वे लोग के लिए क्या यूज करेंगे, दे यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे बच्चों, दे। और नहीं पता चल रहा है तो आप टेबल में चले जाइए, वहां से देख लीजिएगा, ठीक है। अब देखो क्या करा है कि दे और दे अपने साथ क्या यूज लेता है, आर लेता है। क्या लेता है बच्चों, आर लेता है। तो they are. और स्वस्थ का क्या होता है, अभी हम लोगों ने देखा था जब सॉल्व कर रहे थे तो हेल्दी, क्या देख रहे थे, स्वस्थ का क्या होता है इंग्लिश, हेल्दी होता है। तो they are healthy, वे लोग स्वस्थ हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपको खुद से करना है, ये होमवर्क रहा आपके लिए, ठीक है। वे लोग भूखे हैं, इसके, इसका जो ट्रांसलेशन है ये आप खुद कीजिएगा, ठीक है। और न पता चले तो वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा पूरा, ठीक है, फिर से दोबारा देख लीजिएगा तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब देखो क्या कराएगी, 22 नंबर क्वेश्चन है कि तुम पागल हो, तुम पागल हो, तो तुम का क्या होता है, यू होता है। क्या होता है बच्चों, यू। और यू अपने साथ क्या लेता है, आर लेता है, तो you are. और पागल का क्या होता है, मैड होता है। क्या होता है, मैड। मैड मतलब पागल, you are mad, तुम पागल हो। वह पागल है। अब देखिए यहाँ पे ये होमवर्क रहा आपका, 23 नंबर क्वेश्चन है, वो क्या है, होमवर्क है। और देखिए होमवर्क क्यों है, क्योंकि यहाँ पे देखिए वह, वह यूज किया गया, वह पागल है, पढ़ने से पता चल रहा है कि वो किसी लड़के के बारे में बात हो रहा है, तो वह का क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। और पागल का पता ही है कि क्या होता है, इसको खुद से ट्रांसलेट करना है। नेक्स्ट 24 नंबर क्वेश्चन है कि सीता सुंदर है। अब देखिए S I T A Sita, ठीक है, सीता क्या है, सीता, अब ये सीता किसी लड़की का नाम है और एक है, तो इसके साथ क्या होगा, इज होगा। क्या यूज होगा, इज होगा, सीता इज। और ब्यूटीफुल, इसको क्या बोलेंगे, ब्यूटीफुल बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, ब्यूटीफुल। ब्यूटीफुल मतलब she is beautiful, she is beautiful, ठीक है। ब्यूटीफुल नहीं बोलेंगे, ब्यूटीफुल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, ब्यूटीफुल, शी इज ब्यूटीफुल, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। तो सीता इज. अब देखिए राम दयालु है, ये आपका होमवर्क रहा, ठीक है। राम दयालु है, राम का राम ही हो जाएगा, राम एक है तो इसके साथ इज होगा, और दयालु का पता है, ऊपर बताए हैं दयालु का मतलब क्या होता है, ठीक है, ये करना है। उसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, लड़के अच्छे हैं। अब देखिए 26 नंबर बोल रहा है कि लड़के अच्छे हैं, तो लड़के का क्या हो जाएगा, बॉयज। क्या हो जाएगा, अगर लड़का होता तो एक के बारे में बात हो रहा था, और अगर यहाँ पे देखिएगा लड़के हैं मतलब एक से अधिक के बारे में बात हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, बॉयज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बॉयज, बॉयज। इसको क्या पढ़ेंगे, बॉयज। बॉयज नहीं बोलेंगे, बॉयज, बॉयज ऐसे नहीं बोलना है, बोलना है बॉयज। क्या बोलना है बच्चों, बॉयज बोलना है, बॉयज, बॉयज। और बॉयज जो है वो बॉय एक से क्या है, ज़्यादा है, बॉय क्या है, एक से ज़्यादा है, तो इसके लिए क्या हो जाएगा, आर का यूज होगा। अगर एक लड़के की बात होता है तो बॉय आर, बॉय इज, अगर एक सिर्फ बॉय रहता है, एक लड़का के बारे में बात होता तो क्या बोलते हैं, बॉय, बॉय is. और यहाँ पे एक से ज़्यादा लड़का है तो क्या हो जाएगा, बॉयज are. और अच्छे हैं, अच्छे का क्या होता है, गुड होता है। क्या होता है, good, good. You are good, आप भी अच्छे हैं, तो क्या हो जाएगा, you are good. अगर हम बोले कि आप पढ़ रहे हैं कितने मेहनत से, तो क्या हो जाएगा, you are good. अगर बॉयज अच्छे हैं तो बॉयज आर गुड, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट है मोहन डरपोक है। नेक्स्ट नंबर क्या है, मोहन डरपोक है। क्या इसको सॉल्व कर लीजिएगा। सत्ताईस नंबर देखते हैं कौन कौन स्टूडेंट है जो सॉल्व करके दिखाता है। डरपोक का होता है, डरपोक का क्या होता है, अगर आप बात कीजिएगा कि डरपोक का मीनिंग बता दें, ठीक है, सॉल्व करना है आपको, तो चलिए डरपोक का जो है वो आपको हम क्या कर देते हैं, मीनिंग बता देते हैं, ठीक है। मोहन टिमिड होता है, क्या होता है, टिमिड, टिमिड भी होता है। डरपोक के लिए जो है वो टिमिड वर्ड यूज किया जाता है, टिमिड। टिमिड मतलब क्या होता है, डरपोक होता है। तो ये आपको सॉल्व करना है। देखते हैं ट्वेंटी सेवन नंबर जो क्वेश्चन है वो कौन कौन बच्चा सॉल्व करता है, ठीक है, उसके कमेंट रिप्लाई में गुड मिलेगा, ठीक है, वेरी गुड मिलेगा। देखते हैं कौन कौन सॉल्व करके देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा भाई चालाक है। अब देखिएगा यहाँ पे आ गया मेरा भाई, तो मेरा का क्या होता है, माई। अगर बोलना चाहे मेरा, तो मेरा का क्या हो जाएगा, माई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, माई। अब इसी में मेरा, मेरा भाई आ जाएगा, तो अगर बोले मेरा भाई, ठीक है, तो मेरा अपने साथ कुछ ना कुछ जो है वो सब्जेक्ट नाउन लेकर के चलता है। जैसे बोले मेरा भाई, यहाँ पे क्या है, मेरा भाई, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मेरा का क्या हो जाएगा, माई, और भाई का क्या हो जाएगा, ब्रदर। क्या हो जाएगा बच्चों, भाई का हो जाएगा ब्रदर, my brother. अगर बोले मेरा पेन, मेरी कलम, ऐसे बोलते हैं ना, मेरी कलम, मेरी कलम, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मेरी का क्या हो जाएगा, माई, और कलम का क्या हो जाएगा, पेन, ठीक है। मेरा घोड़ा, अगर बोले मेरा घोड़ा, मेरा घोड़ा, मेरा घोड़ा, तो माई, मेरा का क्या हो जाएगा, माई, और घोड़ा का क्या हो जाएगा, हॉर्स हो जाएगा, H O R S E, horse, ठीक है। तो इस तरीके से है। तो यहाँ पे देखो क्या करें, मेरा भाई चालाक है, तो मेरा भाई का क्या हो जाएगा, माई, और मेरा का माई हो गया, और भाई का क्या हो जाएगा, ब्रदर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, माई ब्रदर, माई ब्रदर चालाक है, क्लेवर, माई ब्रदर। और एक, एक भाई के बारे में बात हो रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, my brother is clever, C L E V E R, my brother is clever, ठीक है। यहाँ पे ई है, इसको ऐसे बोलेंगे, ठीक है, माई ब्रदर इज क्लेवर. अब ये यहाँ पे देखिए ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन भी क्या है, आपका होमवर्क है, राम और श्याम क्या है, तेज है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, राम और श्याम जो है वो तेज है, और तेज का तेज का क्या होता है, तेज का हो जाएगा इंटेलिजेंट हो जाएगा, तो ये आपको लिख लेना है, ठीक है, इसको सॉल्व करना है। उनतीस नंबर। तीस नंबर जो क्वेश्चन है, तुम और सीता अमीर हो, तुम और सीता, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तुम का यू हो जाएगा, तुम का क्या हो जाएगा, यू, और तुम और, तुम और सीता, तो बीच में क्या आ रहा है, और, तो और का भी हमने बताया था यू, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, you and, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सीता, you and Sita, और उसके बाद क्या हो जाएगा, अमीर हो, तो अमीर का क्या होता है, रिच, You and Sita are, यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, आर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, हम लोग क्या यूज करेंगे, आर, तो you and Sita are rich, ठीक है, you and Sita are क्या हो जाएगा, रिच हो जाएगा, R I C H, rich. अब देखो तो ये हो गया। इकतीस नंबर क्या है, वे लोग बहुत मजबूत और मेहनती हैं। अब देखिए यहाँ पे एक अलग प्रकार का सेंटेंस आ रहा है, क्या आ रहा है यहाँ पे, अ, अलग प्रकार का सेंटेंस आ रहा है। जैसे देखो क्या बोल रहा है कि वे लोग, तो वे लोग म-, मजबूत और मेहनती हैं। अब देखिए यहाँ पे नाम के बीच में और आ रहा था, देखिए यहाँ पे राम और श्याम और आ रहा है दो नामों के बीच में। अगर देखो दो उसके क्वालिटीज़ के बीच में आ जाए, उसके एडजेक्टिव के बीच में और आ जाए, तो हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं उसको सीख लेते हैं। तो देखो बच्चों क्या करा है कि वे लोग, वे लोग मजबूत और मेहनती है। तो देखो पहले तो लिखेंगे वे लोग का, तो वे लोग का क्या होता है, दे होता है, बोलिए दे होगा ना, और दे अपने साथ क्या लेगा, आर लेगा, शाबाश याद है आपको। तो दे क्या लेगा अपने साथ, आर लेगा, बोलते रहिएगा, ठीक है। तो दे जो है वो क्या लेगा, दे आर. उसके बाद क्या है, मजबूत, दे आर. अब क्या लिखेंगे, मजबूत का क्या होता है, स्ट्रॉन्ग, क्या होगा, स्ट्रॉन्ग, दे आर स्ट्रॉन्ग और मेहनती। एंड अब देखो इसके बीच में और आ रहा है, ये दो बार और लिखा गया तो एक और को काट देते हैं। अब देखो क्या करें कि वे लोग मजबूत और मेहनती हैं, तो दे आर स्ट्रॉन्ग एंड, और का क्या होता है, एंड होता है, तो they are strong, strong and मेहनती, तो मेहनती क्या क्या होता है, laborious, L A B O U R O U S, ठीक है, laborious, laborious, L A B O R I, sorry L A B O R I O U S होता है, ठीक है, laborious, L A B O R I O U S, laborious, ठीक है, ये, ये सही हो गया, ठीक है। अब देखो थर्टी टू नंबर क्वेश्चन जो है वो आपका होमवर्क रहा, ठीक है, ये आपको खुद सॉल्व करना है। राम और मदन बहादुर और तेज हैं, देखते हैं थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, अ, कौन सा बच्चा सॉल्व करके दिखाता है। अगर ये सॉल्व कर दिया तो समझेंगे कि आप इंग्लिश में बहुत आगे जाइएगा, ठीक है, आप इंग्लिश में बहुत अच्छा कीजिएगा। और बच्चों अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बच्चों, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। जहाँ भी स्कूल में जाइए, कोचिंग में जाइए, तो अपने दोस्तों के साथ इस चैनल के बारे में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। नाम और कैसे सर्च करना है वो बता दीजिएगा, उनको मिल जाएगा और सब लोग मिल करके आराम से पढ़ाई कीजिए, ठीक है। वीडियो जो है वो आते रहेगा, ठीक है। तो पढ़ाई कीजिए और जो भी क्वेश्चन पूछा जाए उसको सॉल्व करके बताते जाइए, तो हमें लगेगा कि हाँ अगर हम मेहनत कर रहे हैं तो बच्चे भी मेहनत कर रहे हैं, वो पढ़ रहे हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।